हेलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं गुरुग्यान चैनल मैं हूँ अमर प्रकास स्वागत करता हूँ आप सभी का दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मुबाइल को बिल्कुल लैप्टोप या कम्प्यूटर के तरह यूज करें ठीक उसी प्रकार का इंटरफेस आपको मुबाइल पर भी आपको देखने को मिलेगा जैसे कोई ब्रोजर को ओपन करते हैं तो जो इंटरफेस आपको कम्प्यूटर पर देखने को मिलता है ठीक उसी प्रकार का इंटरफेस आपको मुबाइल पर भी देखने को मिलेगा मतल जरूर देखिएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको एक अप्लिकेशन को अपने मोईल में इंस्टॉल करना है जिसका नाम है लीना डेक्स्टॉप यूपाय मल्टी विंडो ये साथ से आठ हमी का एक छोटा सा अप्लिकेशन है इस अप्लिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ आप चाहो तो वहां से भी इससे डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने के बाद इससे ओपेन कीजिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा आप इससे चाहे तो कस्टमाइज भी कर सकते हैं जैसी कि टेक्स साइज, यूजर सिस्टम, वाल पेपर, अस्टेडस बार इन सारी चीजों को आप जितने भी दिख रहा है इसमें इन सारी चीजों को आप कस्टमाइज कर सकते हैं इसके बाद सबसे नीचे में कुछ अप्लिकेशन दिया हुआ है जो लीना लॉंचर के तरफ से आता है जैसी कि फेसबुक हुआ, यूटूब हुआ, ब्रोजर हुआ, फैल मनेजर हुआ, ट्विटर हुआ, गूगल हुआ, गूगल ड्रैब हुआ, ड्रोब बोक्स हुआ और प्रोजर ओपेन करते हैं, तो उसका भी इंटरफेस, लैप्टोप या कॉम्पूइटर के तरह देखने को मिल रहा है, फाइल मनेजर को ओपेन करते हैं, तो आपके मोबाइल के इंटरनल और एक्स्टरनल स्टूरिज में, जो कुछ भी रहेगा, जैसी कि वीडियो हुआ, ओडियो हुआ, फोटोज हुआ, या कोई डोकुमेंट हुआ, उसे आप यहां से देख सकते हैं, सेम लैप्टोप और कॉम्पूइटर के तरह इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, आप चाहो तो किसी भी फाइल को डिलेट कर सकते हो, सेव कर सकते हो, या कॉपी कर सकते ह यहां से आप कर सकते हैं, किसी भी अप्लिकेशन को आप चाहो, तो सबसे नीचे सेट कर सकते हैं, जिसे आप ज्यादा यूज में लेना चाहते हो, या आप चाहो, तो किसी भी अप्लिकेशन को यहां से हटा भी सकते हैं, तो कुल मिला के कहा जाए, तो यह एक बहुत ही order की आप सकता हो तो आसा करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो में काफी कुछ नए सीखिने को मिले होंगे और कुछ आप पहले से भी जानते होंगे दोस्तों एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है याँ आपको पसंद आया है तो प्लीज में भीडियोो को लाइक कर दीजिए और कॉमेंट करके बताई यह कीसा था और यह दिदि वीडियो को समझने में कोई दिकत हुआ हो तो इसके लिए आप हमें कमेंट्बोक्स में कोमेंट करके बताईए दोस्तों यह आप मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे तो इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद यादि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लिजी और पास में बेल एकन को भी आप प्रेस कर आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो आज के लिए इतना ही दोस्तो तब तक के लिए बाई